मुख्याले परस्वाडा के हदय इस्थल के शुजाम मंदिर दर्वार प्रांगण में एक आवशक बैख्ठक आहूत की गई आयजुद बैठक में परस्वाडा जनपत पंचयत ख्षित्र के सभी ग्राम पंचयतों में कारत मैट उपस्थित हुए इस दरान उपस्थित मैटो ने एक स्वर में मद्य प्रदेश के सभी मैटों को इस्थायत्व प्रदान करते हुए अपने निमिती करण की मांग की उपस्थित मैट संग के महिलाओं का कहना है कि प्रदेश के मुख्यमंत्री शेबरासे चाहां द्वारा सभी को सौगात दी जो रही है सभी के मांदे न प्रदारित की जो आने चाहिए मैट संग के महिलाओं का कहना था यदि शिग्र ही मैटों के निमिती करण नहीं किया गया तो उनके द्वारा धर्ना प्रदारिशन के साथ ही सणकों पर उतर कर चक्का जाम भी किया ज़ाएगा परिचे बताएं जी मेरा नाम स्रीमति धुर्वन की आता हूं जी मैट संग की बैटा कोई है परस्वाडा में क्या काना चाहेंगे इसको लेगा मेर संंग के मिटिग इसलिए रहते चेक अति है आधि अर्जयन है हमारा कोई फुनए नहीं है नहीं, अगर करते हैं, तो आज तक यहां तक नहीं रहते हैं। हम तो आज़िपो होजाते हैं। हम कोई सब्सक्वाइन पहते हैं। मैंने पहाहते हम हमारी इसफ तो मवज़ा थाए हमनी तो यह चल गार्फाक मान्ज। तो हमारा कोई सुन ही नहीं है, हमारे सब का नाम आ रहा है, हमारे मेंट का कही होी जग मांगे पूरे होने होने पर हम धरनफ़ादर्शन करेंगे, मपकाश को पूरे संगटित अपना प्रदर्शन करेंगे और आगे वोपाल के जाएंगे वोपाल में अपना यह थर्णा प्रदर्शन करेंगे मैं सीतारा महरीन खेड़े ग्राम पंचायत खरपड़िया से मेट हूँ आज आपी मैटसंग की परसवड़ा में बैठक हुई है किस देश को लेकर बैठक किया आपके दार आज परसवड़ा की राममंदी प्रांगण में समस्त हमारे मेट भाई बहन लोग इसली एकत्रित हु पालन किये उस समय में 204 रुपए रोजी मिलती थी और 204 रुपए भरन पोस्टन नहीं हो पता परिवार का और हमारी उम्र कहां जाते चली है तो हम लोग चाहते हैं माननी मुख्य मंतरी महोदय जी से कि हम लोगों का नीमीदी करण होना चाहिए हम लोगों का जो मांदे है अर्द कुसल पारिश्रमिक मिलता है लेकिन वो भी नहीं मिल पाता और उसको कई दिन लटके रह जाते हैं तो हम लोग आखिर जो मजदूर का रेट होता है वही रेट से हम लोग पेमेंट लेते हैं यह हमारे लिए बहुत कम है तो हम सतत एक जूठ करके संगठन को मजबू और मानिनी मुख्य मंतरी महोदे तक अपनी बात पहुंचाने के लिए हम यहां एकत्रित हुए हैं और हम जाना चाह रहा है कि हम मानिनी महोदीजी से अपनी बात रखेंगे क्योंकि अभी उनके कारेकाल बहुत अच्छे चले हैं तो कम से कम हम मेटों का उद्धार हो जिस इतना धूप में कड़े रहते हैं में इकाई मेंट के विना काम अधुरा है उनकी आईटी से सारे काम होते हैं तो जब जवाबदारी तो बहुत है लेकिन उसके हिसाब से हम लोगों को मानदे नहीं है इसलिए अगर आपकी मांगे पूरी नहीं होती है तो क्या करेंगे अगर हमारी मांगे पूरी नहीं होगी तो हम समस्त मत्यप्रदेश के मेट संग अंदलन करेंगे बाला घाट से वीरेंदर श्रीवास की रिपोर्ट